रात्रि से पहले घर में ले आना है यह एक चीज, और इस एक चीज का आप बना सकेंगे ताबीज। दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत ही सुंदर है। हम सभी लोगों के अध्यात्म उन्नति, अक्सर हमारे जो पड़ोसी लोग ये तो तांत्रिक होते हैं, ये फिर कुछ ऐसे षड्यंत्र कर बैठते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं ना, जब आप लोग आगे बढ़ते हैं तो आपके पैर खींचने में लगे होते हैं, और ये खास करके गांव इलाकों में ज्यादा होती हैं। तो सभी लोगों के जन कल्याण के लिए आज की इस वीडियो में मैं ताबीज बनाना सिखाऊंगा। और ये कोई साधारण ताबीज नहीं दोस्तों, अगर काल भी आपके सामने में आ जाए और अगर आपकी मृत्यु योग नहीं लिखा है तो आपके एक बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। क्योंकि दोस्तों हम माता रानी जी के भक्त हैं, जो भी जानकारी बताते हैं माता रानी जी के संबंधित सही जानकारी बताते हैं। हम कसम खा करके कहते हैं, आज का जो वीडियो बना रहे हैं इस वीडियो में हमें एक रुपए की भी लालसा नहीं है, पैसे की बिल्कुल ही लालसा नहीं है। आप में से बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि जानकारी पैसे कमाने के लिए लोग बताते हैं। दोस्तों देखिए, पैसे वैसा भी कमाती हैं और एक धार्मिक व्यक्ति भी कमाते हैं। दोस्तों वैसा को वैसा ही बोला जाता है, धार्मिक व्यक्ति की संसार में इज्जत है। तो सभी लोग प्राचीन ज्ञान चैनल में इसलिए जुड़े हैं, सभी लोग प्राचीन ज्ञान चैनल को खूब लाइक करते हैं, प्राचीन ज्ञान चैनल पर विश्वास करते हैं। और आप सभी लोगों को ये आशा बना हुआ होता है कि इस वर्ष की नवरात्रि में गुरुजी कुछ अच्छे जानकारी बताएंगे जिससे हमारे तकदीर चमकेगा। आप में से बहुत सारे लोग हमसे बहुत सारे लोग जो हैं ताबीज बाई किए हैं, खरीदे हैं, क्योंकि दोस्तों ताबीज की भी एक अपनी सीमा होती है, कुछ हद तक ही आपको निगेटिविटी ऊर्जा से बचाते हैं। लेकिन अगर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो ताबीज बनाना सिखा दूं नवरात्रि के समय में, अगर ये ताबीज बना लें तो सर्वप्रथम तो इसका बेनिफिट ये होगा कि अगर आप जो है स्टूडेंट हैं तो पढ़ने में आपके मन लगेंगे। दूसरी बात दोस्तों, अगर आप जो है नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, ये कोई साधारण ताबीज नहीं है, आपको नौकरी जरूर मिलेंगे। तीसरी बात दोस्तों, अगर आपके अध्यात्म उन्नति नहीं हो पा रहे, बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि हमारे जो है किस्मत में ताले लग चुके हैं, तो आपके बंद किस्मत के ताले खुलेंगे। चौथे बात दोस्तों, बहुत सारे लोगों को नजर दोष लग जाते हैं, तो घर पे स्वयं आप जो ताबीज बना करके इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। और एक बात जान लीजिए, जितने भी लोग हमारे वीडियो को देख रहे हैं, कभी भी व्यक्ति को अहंकार नहीं करना चाहिए कि ऐसा ताबीज बनाने से क्या होगा, या फिर अगर स्वयं ये जानकारी जो है उनको पता है तो लोगों को क्यों बता रहे हैं। केवल ये मैं जानकारी जन कल्याण के लिए बता रहा हूँ, ये जानकारी हमें हमारे हमारे गुरु से प्राप्त है। हम चाहते हैं कि इस जानकारी से और भी लोगों का भला हो। तो आप लोग जो है घर में ताबीज बनाना सीखें, नवरात्रि से पहले ये सामग्री को ले आए और इस सामग्री को ज्योतिष कलश में आपको डालना है। किस प्रकार से डालना है, क्योंकि जो नवरात्रि के समय होता है सिद्धि काल का समय होता है। नवरात्रि के समय में नौ दुर्गा नौ दुर्गा माता सबके घर में आ जाती है। आप माने या ना माने, नवरात्रि के समय में माता रानी सबके द्वार में, सबके घर में हाव भाव को देखने के लिए आती है। तो इस वीडियो में इस इस वीडियो में ताबीज बनाने की संपूर्ण विधि बताऊंगा। माता, बहनें, लड़की, पुरुष, स्त्री कोई भी इस ताबीज को बना सकते हैं। इस ताबीज में न मंत्र की जरूरत है न तंत्र की जरूरत है, केवल एक सामग्री की जरूरत है, जो सामग्री आपको लाना है।
दोस्तों, इस जानकारी को पाने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, कमेंट बॉक्स में जो है जय माता दी जरूर लिखना, क्योंकि माता रानी का आगमन शीघ्र होने जा रहे हैं। तो दोस्तों, ये ताबीज अगर नवरात्रि के समय में आप इस वीडियो को देखेंगे तब भी नवरात्रि के समय में आप बना सकते हैं। वीडियो के आखिरी में इसकी मैं विधि बता दूंगा, लेकिन नवरात्रि से पहले देख रहे हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए सोने, सोने पे सुहागे हैं। तो देखिए, मैं जो ताबीज बनाने की विधि बताऊंगा, कला बताऊंगा, ये ताबीज आपको भूत, प्रेत, ग्रह नक्षत्रों के पीड़ा, केतु, नकारात्मक शक्ति, दुर्घटना, जैसे बहुत सारे लोग गाड़ी इत्यादि चलाते हैं और आकस्मिक दुर्घटना हो जाती है, तो इस दुर्घटना से बचाएंगे। दुर्घटना में आपके गाड़ी अगर क्षतिग्रस्त हो जाएंगे तब भी आपके बाल बांका नहीं हो पाएंगे, क्योंकि दोस्तों ये ताबीज हम स्वयं धारण करते हैं। वही ताबीज आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगा। और दूसरा बात दोस्तों, पैसा कमाने के उद्देश्य से मैं ये जानकारी नहीं बता रहा हूं, क्योंकि प्राचीन ज्ञान एक यूट्यूब चैनल ही नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार, आप सब हमारे परिवार के हिस्से हैं। तीसरा बात दोस्तों, जो घर में छोटे बच्चे होते हैं उन्हें बहुत ही ज्यादा नजर दोष लगते हैं, तो ये ताबीज बना करके कोई भी छोटे बच्चे को पहना सकते हैं, बच्चे को नजर दोष नहीं लगेंगे। और दोस्तों, हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, हमारे ही एक टीचर थे जो हमेशा बोला करते थे जब हम स्टूडेंट लाइफ में थे, बोला ये बोलते थे कि ये भूत प्रेत होता नहीं है। दोस्तों, एक व्यक्ति ने उनके साथ परीक्षा लिया, उनके ही वाइफ को भूत इत्यादि पकड़ा दिए। तो ये सब चीज जो है, आ, कहा जाए तो दोस्तों ये सब चीज होते हैं, आप माने या ना माने, हमारे मानना या आपके मानने से कुछ नहीं होता, जो चीज है वो होता है। तो इन सभी चीजों से आपको बचना है जब आपको जीवन में आगे बढ़ना है। जब आ, जीवन में आगे बढ़ने के लिए अगर मार्ग में चलते हैं दोस्तों, अच्छे मार्ग में आप खूब आगे बढ़ते हैं, खूब तरक्की करते हैं, तो पड़ोसी खूब जलते हैं और इसी कारण आपके ऊपर में स्वयं अगर तांत्रिक नहीं है तो दूसरे को, दूसरे के पास जाकर के पैसा इत्यादि दे करके तांत्रिक क्रिया कराती हैं, तो इनसे आपको बचना है। और ये ताबीज आप अपने घर में छोटे बच्चे को पहना सकते हैं, घर में अगर आपके जानवर हैं आप उन्हें पहना सकते हैं, जो घर में बड़े बुजुर्ग हैं आप उन्हें पहना सकते हैं। और नवरात्रि में दोस्तों ज्योति कलश पर इस ताबीज को डालना, इस ताबीज के साथ में कुछ सामग्री ऐड करनी है, वो सामग्री जान लीजिए। और हाँ, नवरात्रि में बिना जप तप किए जितने भी जो ताबीज हैं, आप कुछ भी चीज को करें, जो भी चीज बना रहे हो वो सब सिद्ध हो जाते हैं। और नवरात्रि एकमात्र ऐसा पर्व होता है जो आपके सारे दुख तकलीफ को क्षण भर में समाप्त कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों नवरात्रि के समय में हम भी एक्टिव रहते हैं, हम भी साधना करते हैं। नवरात्रि के दौरान आप लोगों को अच्छे अच्छे जानकारी बताते हैं। अभी मैं जो वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, नवरात्रि के पूर्व ही ये वीडियो बनाई गई है। नवरात्रि के समय में आप लोगों को तो ज्यादा टाइम नहीं दे पाता, लेकिन कोशिश करता हूँ अच्छे से अच्छे जानकारी दूं। बाकी दोस्तों ये ताबीज बनाना नहीं बनाना, अगर आप अपने जीवन में कष्ट को भोगना चाहते हैं तो आपके ऊपर है।
और अगर आप कष्ट से छुटकारा पाना चाहते हैं, कहते हैं ना कि जहां पे तलवार काम ना आए वहां पे सुई काम आते हैं, तो ये जानकारी आपको बिल्कुल काम आएंगे, ये आपके जीवन को सुखमय बनाएंगे। ताबीज के लिए नवरात्रि से पहले आपको कौन कौन सी सामग्री लानी है वो ध्यान से सुनिए। और नवरात्रि के बाद अगर आप ये सामग्री लाते हैं तो एक काम करना, आपको ज्योति कलश में इस चीज को नहीं डालना है, मैं वीडियो के आखिरी में बताऊंगा। तो जो जो सामग्री की रिक्वायरमेंट है, जरूरत हो, ध्यान से नोट करें। पहला है दोस्तों, आपको बच लाना है। बच किसी भी पूजन पाठ की दुकान पे मिल जाएंगे। अगर आपके घर के आसपास में बच है तो बहुत ही सुंदर है। बच क्या होता है दोस्तों? बच एक ऐसा तांत्रिक पौधा होता है जिसके जड़ में बहुत ही स्मेल होती है, इसमें एक प्रकार की खुशबू निकलती है। और बच पे दोस्तों कहा जाता है कि ये तांत्रिक क्रियाओं को काटने के लिए जो बच है इसमें भैरव का वास होता है। बच दोस्तों सभी प्रकार के तांत्रिक क्रियाओं को काटना है, काटता है। तो अगर आप जो है बच के जड़ घर के आसपास में है तो ले आते हैं, अगर शुद्ध बच हैं तो फिर ये बहुत ही सुंदर, नहीं है तो पूजन पाठ की दुकान से बच ले ये मिल जाते हैं। सफेद और काले ये दोनों प्रकार के बच आते हैं। तो आपको दोस्तों काले कलर के बीच बच मिलता है तो अति उत्तम है, नहीं है तो सफेद कलर का बच ले आइए। प्रथम सामग्री नोट करें पेन कॉपी में, आपको बच लाना है। हमें ताबीज बनाने के लिए दूसरा सामग्री चाहिए दोस्तों, वह है दुर्वा घास की जड़, जिसे हम दुब बोलते हैं। तो दुर्वा घास की आपको कौन सी जड़ लेना है? जो जड़ दोस्तों आ, कहा जाए तो आठ आंगुल से नीचा हो, जो जड़ आठ आंगुल से नीचा हो दोस्तों वही जड़ आपको लाना है। दुर्वा घास की जड़ आप नोट करें। तीसरा चीज नोट करें दोस्तों, वह है काला धतूरा की जड़। जो काले धतूरा के जड़ है दोस्तों, ये तंत्र क्रियाओं को काटने के लिए बहुत ही पावरफुल चीज है। और ये शनि को दोस्तों, शनि है, राहु है, केतु जैसे जो निज ग्रह कहे गए हैं, इनको ये बंधक बना करके रखने का काम करते हैं। जब तक ये आपके पास में रहेंगे, शनि राहु केतु आपके बाल बांका नहीं कर पाएंगे। काले धतूरे की जड़ नोट करें, मैं इनका बेनिफिट बताऊंगा, ताबीज बनाने का तरीका बताऊंगा। इसके बाद चौथे सामग्री नोट करें दोस्तों, सामग्री नहीं, पांच तुलसी पत्र आपको लेना है। जो तुलसी का दल होता है, पत्र होता है दोस्तों, ऐसा माना जाता है तुलसी के हर पत्ते पर, हर एक जगह पर भगवान कृष्ण जी बसते हैं, भगवान नारायण का वास होता है। जहां पे भगवान नारायण हो, भगवान नारायण की आ, कहा जाए तो शक्ति हो, कोई भी नकारात्मक शक्ति, आसुरी शक्ति किसी के बाल भी बांका नहीं कर पाते। तो पांच तुलसी पत्र नोट करें। ये जो मैं ताबीज बनाने का विधि बताऊंगा, ये ताबीज बनाने की विधि हमें हमें हमारे गुरु से प्राप्त है। इसके बाद पांचवें सामग्री नोट करना है, ये थोड़ा सा मुश्किल होगा लेकिन पूजन पाठ की दुकान पे मिल जाएंगे गोलोचन। आपको पूजन उपयुक्त हेतु गोलोचन लाना है। आपके आसपास में जो बड़ी थोड़ी सी पूजन पाठ की दुकान है वहां पे गोलोचन मिल जाते हैं। या फिर गोलोचन आप ऑनलाइन अभी से मंगा लेना, छोटी सी डिब्बी ये पचास से सौ रुपए में मिल जाएंगे। गोलोचन आप जो है आज ही अमेज़न या फिर जो अच्छे साइट है जिसमें आपको मिलेंगे ऑर्डर कर लेना। तो ये सामग्री नोट करके रखें। प्रथम चीज लेना है बच लेना है, दूसरा आपको लेना है दुर्वा घास जिसे हम दुब घास बोलते हैं, तीसरा लेना है काला धतूरा की जड़। काला धतूरा की जड़ भी बहुत आसानी से ढूंढिए मिल जाते हैं। काला धतूरा की जड़ नहीं मिल पाएंगे तो धतूरे की जड़ बस आप ले लेना चलेगा। इसके बाद पांच तुलसी के पत्रा और आपको लेना थोड़ी सी गोलोचन। अब आपको कितने ताबीज बनाना है ये आपके ऊपर भी निर्भर करता है। जैसे कि आप जो है अपने घर के जानवरों के लिए बनाना चाहते हैं, घर में जैसे गौ माता होती है, आप चाहते हैं कि किसी का नजर गौ माता पर न लगे। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं ना, गौ माता की जो है गौ गौ माता पर ही नजर डाल देते हैं, दूध देना बंद कर देती हैं। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि व्यापारी स्थान को बांध देते हैं। तो आपको कौन कौन सी जगह पर रिक्वायरमेंट है, अर्थात आप कौन कौन सी जगह के लिए ताबीज बनाना चाहते हैं, घर में कितने सदस्य हैं वो आपके ऊपर निर्भर करते हैं, उनके अनुसार जो है आप ताबीज बना लीजिए, सामग्री ऐड कर लीजिए। जैसे आपके घर में पांच लोग हैं, आप चाहते हैं कि पांच लोग के लिए ताबीज बनाएं, तो पांच लोगों के लिए जितने बच लगेंगे, दुर्वा घास लगेंगे, काले धतूरे लगेंगे, तुलसी पत्र लगेंगे, उतने ले आना। इसके बाद पांच जो आप आ, पांच आपके घर में लोग हैं उनके लिए आप ये ताबीज तैयार करेंगे। ताबीज कौन सा लेना है दोस्तों, आपको तांबे का थोड़ा सा बड़े साइज का ताबीज लेना है। ये ताबीज आपको तीस रुपए के आसपास मिलते हैं। आप जो है अपने एरिया के आसपास जहां पे थोड़ी सी पूजन पाठ की दुकान हो, जहां पे थोड़ी सी बड़े आपको ताबीज लाना है। ताबीज रखते हो दस रुपए में भी ताबीज मिलते, पांच रुपए में मिलते हैं। इन ताबीज की तरफ आपको नहीं भागना है। थोड़ी सी बड़ी ताबीज होना चाहिए, गोलाकार की ताबीज होना चाहिए, तांबे के ताबीज होना चाहिए। तांबे के ताबीज नहीं मिल पाते गोलाकार के तो छोटे आप ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करें बड़े ताबीज लेना, क्योंकि इन सामग्रियों को डालना, ये सामग्री डालते बन जाए, तो इसलिए थोड़ा सा जो बड़ा ताबीज होता है बहुत ही सुंदर होता है, अच्छा होता है। तो आपको आपके घर में कितने सदस्य हो देख लीजिए, फिर ये ताबीज ले लीजिए। इसके बाद ये ताबीज के अंदर में आपको बच को डालना है, दुर्वा घास एक छोटा सा बच के टुकड़े डालना है, दुर्वा घास की आपको थोड़ी थोड़ी आपको टुकड़े डालना है। आप जो है बच की दो से चार टुकड़े भी डाल सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़े डाल दीजिए, दुर्वा घास के टुकड़े डाल दीजिए, काला धतूरे के टुकड़े डाल दीजिए, पांच तुलसी पत्र डाल दीजिए और अंतिम में आपको गोलोचन डालना है। थोड़ा सा गोलोचन डाल करके इस ताबीज को पैक कर दीजिए। या अगर आप पांच ताबीज बनाना चाहते हैं, पांच ताबीज पैक कर दीजिए। इसके बाद आप करना है क्या, ध्यान से सुनिए। इस ताबीज को आप अपने घर में सबको, जितने भी आप ताबीज बना रहे सबको घर में आप अपने घर में अखंड ज्योति जलाएंगे तो उस ज्योति कलश में आपको डालना है। जो आप अखंड ज्योति घर में जलाएंगे उस अखंड ज्योति कलश में आपको डालना है और नौ दिनों के लिए आपको इसे रख देना है। क्या करना है, इसे आपको नौ दिनों के लिए रख देना है। नौ दिनों के बाद दसवीं दिन इस ताबीज को आपको निकाल लेना और लाल रस्सी, जो लाल कलर की, रेड कलर की जो धागा आती है दोस्तों, लाल कलर की धागा में इसे बांध करके छोटे बच्चे को घर में जो मवेशी हैं फिर स्वयं पहन सकते हैं। इसका बहुत ही ज्यादा बेनिफिट है। और हाँ, अगर आप अपने घर में अखंड ज्योत नहीं जलाते परेशान मत होइए। आप अपने घर में जहाँ पे माता रानी जी की तस्वीर है, आप जो है वहां पे डेली की दीप जलाते, वहां पे ये ताबीज माता रानी के श्री चरणों में रख दीजिए, तब भी ये नौ दिनों के भीतर में जाग जाएंगे। लेकिन अगर ज्योति कलश पे डालते हैं तो क्योंकि ये अखंड होते हैं, बिना मंत्र तंत्र की जगाए हुए जग जाएंगे और ये आपको हर क्षेत्र में सुरक्षा प्रदान करेंगे। दोस्तों, आपके शत्रु आपके बाल बांका नहीं कर पाएंगे जब तक ताबीज आपके गले में रहेंगे। भूत प्रेत टोना जादू निज शक्ति शनि राहु एवं नाना प्रकार के जो नकारात्मक शक्ति, इन सबसे आप बचे रहेंगे। फ्री से किसी बाबाओं के चक्कर में नहीं पड़ना है, आपको पैसे अपने नहीं ऐठवाना है, पै-, पैसे आपको बर्बाद नहीं करना है। प्राचीन ज्ञान आप सभी लोगों का परिवार है। प्राचीन ज्ञान चैनल में मैं आप लोगों को इसलिए इस प्रकार के और भी जानकारी बताता हूं ताकि आप सब लोग ठग से बचें और इस ताबीज को स्वयं घर में बनाना सीखें। ये ताबीज हमें हमारे गुरु ने बताए हैं। दोस्तों हमारे जो गुरु हैं, मैं आज बता दूं दोस्तों, हमारे गुरु नाथ संप्रदाय में जुड़े हुए बहुत ही बड़े संत हैं और वैसे हमारे दो तीन गुरु हैं, लेकिन जो गुरु से हमें जानकारी प्राप्त है वो गुरु नाथ संप्रदाय से जुड़े हैं। इसके बाद दोस्तों ये ताबीज आप अपने घर में कार्य स्थान में बांधिए, घर के धन पेटी में भी रखिए, क्योंकि धन पेटी भी, भी किसी का नजर दोष लग जाते हैं तो नजर दोष से बचाएंगे। बाकी आप लोग ताबीज बनाते हैं कि नहीं बनाते, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और हाँ, जैसे कि अभी मैं आप लोगों को बताऊं कि नवरात्रि के बीच में आप ये वीडियो को देख रहे हैं तो क्या करना, नवरात्रि जैसे द्वितीय दिन, तृतीय दिन, पंचमी या फिर छठे दिन ये वीडियो को देख रहे हैं तो उसी दिन आप भी ये ताबीज बना सकते हैं। और ताबीज बनाने के बाद माता रानी जी की जो मूर्ति है, तस्वीर है, या फिर माता रानी जी के जो भी चीज है उनके सामने में आप इसे रख देना। मूर्ति तो मूर्ति के पास में रखिए, तस्वीर उनके पास में रख दीजिए, जागृत हो जाएंगे। इसके बाद आप जो है इसे नवरात्रि के बाद धारण कर सकते हैं, लेकिन उतना ज्यादा रिजल्ट नहीं देंगे जितना प्रथम दिन से आप ये ताबीज बना करके रखोगे उसमें देगा। लेकिन हाँ, सप्तमी की रात्रि में इस ताबीज की अगर बाहर में रखें तो थोड़ा सा गंगा जल छिड़क करके भी धारण, जो है गंगा जल छिड़क देना बाहर में, तो तब ये सिद्ध हो जाएंगे। बाकी अगर कलश में डालते हैं तो फिर सोने पे सुहागे आपके लिए लक्की बन जाएंगे, आपको नौकरी मिलेंगे इस ताबीज से, आप अपने कार में से बांधिए, दुर्घटना नहीं होगी। बहुत सारे क्षेत्रों में आपके मित्र के भांति मदद करेंगे। आजमाया हुआ, हुआ ताबीज है और इसके लाभ भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं। तो ये ताबीज बनाइए, आप अपने घर में छोटे बच्चे को सुरक्षित रहिए, स्वयं सुरक्षित रखिए। रा, रात में अगर आपका आना जाना होता है, कहीं पे ड्राइविंग करते हैं तो आपके लिए बहुत ही सुंदर है ये ताबीज। तो आशा करता हूं दोस्तों ये जानकारी आपके जीवन में मंगलमय एवं कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो इस जानकारी को अपने तक सीमित मत रखना, मैं हर दिन बोलता हूं आप इसे अपने घर परिवार वालों लोगों में शेयर करना ताकि उन्हें भी ये जानकारी प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तों आपके शेयर किए गए छोटे से वीडियो किसी के जान को बचा सकते हैं, किसी के लिए अमृत जैसा साबित हो सकता है, आपको पुण्य मिलेंगे। जनहित एवं जन कल्याण के लिए आगे जरूर शेयर करिए। धन्यवाद, नमस्कार।